नमस्कार दोस्तों, अब हम बात करेंगे एग्रीकल्चर कमोडिटी की। हमने देखा कि पिछले ट्रेडिंग सेशन में स्पाइसेस के अंदर काफ़ी अच्छी बढ़त देखने को मिली, जैसा कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वैसा ही ट्रेंड यहाँ पर आता हुआ दिखाई दिया है। आज के ट्रेडिंग सेशन में भी एक्सपेक्टेड है कि स्पाइसेस में एक ट्रेंड पॉजिटिव रह सकता है। अगर हम जीरा की बात करें तो जीरा में ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा, यहाँ पे सपोर्ट तेरह हज़ार एक सौ, रेजिस्टेंस तेरह हज़ार आठ सौ। टर्मरिक में सपोर्ट छः हज़ार दो सौ चालीस, रेजिस्टेंस छः हज़ार पाँच सौ चालीस। कोरिएंडर में भी हमने अच्छी बढ़त बनते हुए देखी है, यहाँ पे सपोर्ट छः हज़ार एक सौ चालीस, रेजिस्टेंस छः हज़ार चार सौ साठ। तो स्पाइसेस में एक्सपोर्ट डिमांड बढ़ने की वजह से भावों में अच्छा सपोर्ट आता हुआ दिखाई दे रहा है। हमें लगता है कि स्पाइसेस में आज भी ट्रेंड पॉजिटिव रह सकता है। वहीं अगर हम कॉटन सीड ऑयल केक और कॉटन की बात करें तो यहाँ पर भी ट्रेंड पॉजिटिव रह सकता है। एक्सपोर्ट डिमांड बढ़ने की वजह से और इन्वेंट्री कम होने की वजह से भावों को अच्छा सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। हमें लगता है कॉटन के अंदर खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। यहाँ पे सपोर्ट बीस हज़ार सात सौ, रेजिस्टेंस इक्कीस हज़ार पाँच सौ। कॉटन सीड ऑयल केक में भी खरीदारी का ट्रेड बना सकते हैं। यहाँ पे सपोर्ट दो हज़ार तीस, रेजिस्टेंस बाईस सौ बीस। तो कॉटन और कॉटन सीड ऑयल केक में खरीदारी का ट्रेड बना के चला जा सकता है। वहीं अगर हम ग्वार गम और ग्वार सीड की बात करें और चने की बात करें तो यहाँ पर भी हमने खरीदारी लौटते हुए देखी है। लोअर लेवल पर एक्यूमुलेशन होता हुआ दिखाई दिया है। फिजिकल मार्केट में खरीदारी यहाँ देखने को मिली है। हमें लगता है कि ग्वार सीड और ग्वार गम में खरीदारी देखने को मिल सकती है, तो इंट्राडे के लिए यहाँ पर खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। ग्वार गम में सपोर्ट छः हज़ार एक सौ सत्तर, रेजिस्टेंस छः हज़ार चार सौ साठ। ग्वार सीड में सपोर्ट तीन हज़ार आठ सौ नब्बे, रेजिस्टेंस चार हज़ार एक सौ बीस। वहीं अगर हम चने की बात करें तो चने के अंदर भी हमने खरीदारी लौटते हुए देखी है। लोअर अराइवल होने की वजह से भाव ऊपर आते हुए दिखाई दिए हैं। हमें लगता है कि चने के अंदर और बा, बाकी सभी दालों में खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। चना में सपोर्ट चार हज़ार तीन सौ सत्तर, रेजिस्टेंस चार हज़ार पाँच सौ साठ। वहीं अगर हम एडिबल ऑयल्स की बात करें तो एडिबल ऑयल्स में हमने गिरावट लौटते हुए देखी है, क्योंकि यहाँ पर हमने अच्छी क्रॉप प्रोडक्शन आरएम सीड में आते हुए देखी है। सोयाबीन के अंदर भी सोइंग बढ़ती हुई दिखाई दी है। तो एक्सपेक्टेड है कि एडिबल ऑयल्स में soybean, refined, RM seed के अंदर कुछ ट्रेंड डाउन रह सकता है, तो यहाँ पे बिकवाली का ट्रेड बना के चल सकते हैं। सोयाबीन में सपोर्ट चार हज़ार तीन सौ चालीस, रेजिस्टेंस चार हज़ार पाँच सौ अस्सी। आरएम सीड में सपोर्ट पाँच हज़ार दो सौ पचास, रेजिस्टेंस पाँच हज़ार चार सौ नब्बे। वहीं रिफाइंड के अंदर सपोर्ट एक हज़ार पैंतीस, रेजिस्टेंस एक हज़ार साठ। तो इस तरीके से हमें लगता है कि एडिबल ऑयल्स में गिरावट के साथ ट्रेड हो सकता है। स्पाइसेस में खरीदारी का ट्रेड बना सकते हैं। ग्वार सीड, ग्वारगम और चने के अंदर भी खरीदारी का ट्रेड बना सकते हैं। वहीं कॉटन सीड, ऑयल केक और कॉटन के अंदर भी खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। आशा करते हैं आपको इस जानकारी से फ़ायदा मिलेगा। धन्यवाद।